दिवंगत अभिनेत्री richa sharma की मृत्यु से पहले अनेक अंतिम पत्र ने ध्यान आकर्षित किया है, जिसमें sanjay dutt और Madhuri Dixit के बीच affair की अफवाहों के बीच आने की भावनात्मक उथल-पुथल पर प्रकाश डाला गया है। उन्नीस सौ सतासी में richa sharma से sanjay dutt की प्रारंभिक शादी और उनकी बेटी Trishala Dutt के जन्म पर मीडिया का ध्यान गया। हालांकि उनकी प्रेम कहानी में दुखद मोड़ आ गया क्योंकि Richa cancer से जूझ रही थीं, जिससे अनेक तलाक की अटकलें लगाने लगीं। जहां कुछ लोगों ने अलगाव के लिए Richa की बीमारी को जिम्मेदार ठहराया, वहीं अफवाहें यह भी रहीं कि संजय की Madhuri Dixit से निकटता ने भी इसमें योगदान दिया। richa sharma का पत्र अब Reddit पर वायरल हो गया है, जिसमें उन्होंने संजय और माधुरी के बारे में चल रही अफवाहों के कारण मानसिक रूप से परेशान महसूस कराने की बात कही है। मार्मिक पत्र में उसने एक बंद सड़क पर होने के बारे में लिखा, सोचा कि क्या यूस एक और मौका मिलेगा और आशा व्यक्त की कि उसके सपने किसी अन्य स्थान पर पूरे होंगे। Reddit पोस्ट ने कथित तौर पर sanjay dutt की बायोपिक Sanju से richa sharma को बाहर कराने के लिए फिल्म निर्माता Rajkumar Hirani की आलोचना की। उपयोगकर्ताओं ने फिल्म में संजय के जीवन के चित्रण पर असंतोष व्यक्त किया और कुछ पहलुओं को नजरअंदाज कराने और महत्वपूर्ण रिश्तों को नजरअंदाज कराने का आरोप लगाया। कुछ यूजर्स ने संजय की पत्नियों और बेटियों को बायोपिक से बाहर कराने की निंदा कराते हुए इसे अनेक अस्तित्व पर कुठाराघात बताया। संपूर्ण बायोपिक को भ्रामक मानते हुए आलोचना का दायरा फिल्म में दोष मरने के लिए काल्पनिक पात्रों के निर्माण तक भी बढ़ गया। यह भावना की Sanju मुख्य रूप से sanjay dutt की छवि को सुधारने के उद्देश्य से एक जनसंपर्क कदम था, कई उपयोगकर्ताओं द्वारा प्रतिध्वनित किया गया था। Reddit पोस्ट पर चर्चा बायोपिक में sanjay dutt के जीवन के चित्रण में निराशा के इर्द गिर्द घूमती रही, विशेष रूप से अनेक रिश्तों और व्यक्तिगत इतिहास के बारे में, जिसमें अना की पहली पत्नी richa sharma पर ध्यान केंद्रित कराना विवाद का एक उल्लेखनीय मुद्दा था। यह घटना फिल्मों में वास्तविक जीवन की कहानियों को चित्रित कराने की जटिलताओं और सार्वजनिक हस्तियों के जीवन को सटीक रूप से प्रस्तुत कराने की चुनौतियों पर प्रकाश डालती है।